हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका News Commando 49 चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिवा। आज इस वक्त हम सपोटरा उपखंड में हैं, सपोटरा विधानसभा में, और आप फ्रेम में देख सकते हो बसपा के करौली जिला के पदाधिकारी हमारे साथ में जुड़े हैं। इनसे हम जानेंगे कि करौली ज़िले के अंदर क्या चल रहा है, कौन सी सीट मजबूत है और कौन सी कमज़ोर है, कौन कौन सी सीटों पर ये विशेष ध्यान दे रहे हैं और जो प्रत्याशी हैं वो कौन कौन है, तमाम बातों को जानने की हम कोशिश करेंगे। हाँ नमस्कार सर।
नमस्ते।
हाँ क्या नाम है सर?
मैं दौलत सिंह जाटव, मुख्य जिला प्रभारी करौली।
मेरा नाम शिवाजी जमुनालाल जाटव है, बहुजन समाज पार्टी जिला अध्यक्ष करौली।
क्या नाम है सर?
मेरा नाम मनोज कुमार सैनी, जिला उपाध्यक्ष बसपा करौली।
मेरा नाम नरेंद्र कुमार बागोरिया है, जिला कार्यालय सचिव बसपा।
हाँ सर, क्या कहना चाहोगे करौली विधानसभा सीटों पर लगभग कितनी सीटों पर आपने प्रत्याशी उतार दिए?
सबसे पहले तो शिवाजी आपको, अपने चैनल को बहुत बहुत मेरी ओर से धन्यवाद, और जितने भी जो दर्शक देखेंगे उनके लिए मेरी ओर जय भीम, जय भारत, राम राम साहब।
आप करौली विधानसभा में कितनी सीटों पर प्रत्याशी उतार चुके हैं?
करौली विधानसभा, करौली ज़िले की चारों विधानसभा पर हम प्रत्याशी घोषित कर चुके हैं। करौली से रविंद्र कुमार मीना जी हैं और सपोटरा से विजय कुमार मीना और फिर कल्लू सरपंच, और हिंडौन से एडवोकेट अमर सिंह बंसीवाल जी हैं और टोड़ा भीम से हमारे कैप्टन राम सिंह मीना जी हैं। चारों विधानसभा से प्रत्याशी हमने मैदान में उतार दिए हैं। बड़े दमखम से चुनाव की जो है वो तैयारी चल रही है। जनता के बीच जनसंपर्क जारी है।
प्रकार तैयारी चल रही है अपनी करौली जिले में?
सबसे पहले तो आपके चैनल को और सभी दर्शकों को मेरी ओर से जय भीम, नमो बुद्धाय, राम राम साहब। तैयारी को लेकर अगर बात करें तो हम बहुजन समाज पार्टी पूरे ज़िले में दमखम के साथ चुनाव मैदान में है और जैसा कि सबको विदित है 25 नवंबर को वोटिंग होनी है, तो उसके अकॉर्डिंग पूरे चारों विधानसभा में हमारे जो विधानसभा की टीम है, सेक्टर और बूथ की टीम है, ज़िले की टीम है, पूरे दमखम के साथ कैंडिडेट कैंडिडेटों को अपना दिशा निर्देश देते हुए चुनाव मैदान में है और बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस बहुजन समाज पार्टी को ज़िले से मिलने जा रहा है। हम यहाँ दो दो या तीन सीट निकालने यहाँ बहुजन समाज पार्टी की जा रहे हैं।
मनोज जी, ऐसा लगता है कोई सी सीट जहां आपको विशेष मेहनत करने की जरूरत है?
बिल्कुल शिवाजी, हमारी जो चारों सीटें हैं, चारों ही सीटें हम दमदारी से चुनाव लड़ रहे हैं और दमदारी से हम चुनाव जीतने की ओर अग्रसर हैं। हम सपोटरा में देखें तो बहुत ही अच्छी मजबूत स्थिति पर हैं, करौली में भी हम अच्छी स्थिति पर हैं और चुनाव जीतेंगे, आपको बता दूं मैं शिवाजी। और हिंडौन से भी हम चुनाव जीतने जा रहे हैं। हाँ, जो हमारी टोडाभीम की जो सीट है उस पर थोड़ा सा हमें और मेहनत करने की ज़रूरत है और अगर कार्यकर्ताओं की मेहनत से हम वहाँ पर भी अच्छा परिणाम लाएंगे।
क्या लगता है सर, हिंडौन विधानसभा में जाति समीकरण फैक्ट बहुत ज़्यादा बैठेगा, उसको लेकर के आप क्या कहोगे? कितनी मजबूत है आपकी ईवीएम?
हिंडौन से हम चुनाव जीत रहे हैं और भारी बहुमत से चुनाव जीतेंगे। हिंडौन की सीट पे सब हम सब कार्यकर्ता अच्छी तरह से काम कर रहे हैं।
लाल जी थोड़ी देर में करूँ, मैं यहाँ बैठा हूँ,
लोगों से क्या अपील करना चाहोगे सर?
लोगों से हम ये अपील करना चाहेंगे, पूरे ज़िले के हमारे जो बहुजन समाज पार्टी के समर्थक हैं, वोटर हैं, सर्व समाज में, उन सब लोगों से अपील करना चाहेंगे कि आप लोग बहुजन समाज पार्टी के पक्ष में मतदान करें। मतदान क्यों करें, ये सब लोगों को विदित है। आज राजस्थान की जो कांग्रेस सरकार है, उसका जो कानून राजस्थान सरकार का जो रहा है, यहाँ दलित, शोषित, वंचित पीड़ों पर, पीड़ितों पर जो आए दिन अन्याय अत्याचार की घटना हुई है, उसको लेकर पूरे राजस्थान प्रदेश में सबको पता है कि दलित शोषितों पर अन्याय अत्याचार हुआ है। इसके खिलाफ यहाँ का पूरा राजस्थान प्रदेश का मतदान बहुजन समाज पार्टी के पक्ष में होने जा रहा है। और ज़िले की अगर बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारा जो वोटर्स है बहुजन समाज पार्टी के पक्ष में रहेगा। ऐसी हम वहाँ के दर्शकों से अपील और निवेदन करना चाहेंगे।
सर, इस बार एएसपी भी मैदान में कहीं ना कहीं जाति समीकरण भी देखा जाए तो इससे कितना प्रभाव पड़ेगा बीएसपी पर?
देखिए शिवाजी, एएसपी की जो बात कर रहे हो तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि हमारा जो बहुजन समाज है वो पूरी तरह से समझ गया है कि हमें कमज़ोर करने के लिए एएसपी बनाई गई है और ये एएसपी की जहाँ बात करो तो ये किसी और ही दलों के और ताकतों के हाथ में खेल रही है। हमारा युवा और हमारा जितना भी जो बहुजन समाज है वो पूरी तरह से समझ चुका है और पूरे देश में अगर हमारा जो बहुजन समाज वोट करेगा वो और नेता अगर है कोई तो बहन कुमारी मायावती जी है। बहन कुमारी मायावती जी के नाम पर पूरे देश में वोट करती है और हमारा समाज सारी चीज़ जानता है कि बहुजन समाज पार्टी को ही वोट करेंगे। और आपको पता है कि करौली एक ऐसा ज़िला है राजस्थान में कि नंबर वन पे है। हर बार दो दो तीन सीट हमने करौली ज़िले से बहन जी के झोली में डाली है। और इस बात के लिए मैं धन्यवाद देता हूँ करौली की जनता को कि करौली से दो बार विधायक बनाया। सपोटरा की जनता को भी धन्यवाद दूंगा कि आठ में बहुजन समाज पार्टी से विधायक बनाने का काम किया है। कतई गुमराह नहीं होगा हमारा बहुजन समाज। हमारा समाज जो है वो पूरी तरह से एक होकर के हाथी वाले बटन को दबा करके और बहुजन समाज पार्टी का विधायक बनाने का काम करेगी। कतई ये सब अफवाह हैं और असपा का यहाँ कोई वजूद ना कोई लेना देना है।
हाँ सर, युवाओं के लिए क्या कहना चाहोगे?
बिल्कुल, मैं युवाओं के लिए कहना चाहता हूँ, युवा शिक्षित और समझदार है और इस बार जो यहाँ पर विधानसभा में युवाओं की सर्वाधिक भूमिका रहेगी, युवा ही यहाँ का निर्णायक है। तो मैं युवाओं से कहना चाहता हूँ कि आप क्षेत्रवाद, जातिवाद, धर्मवाद को छोड़ करके और विकास के नाम पर आप वोट दें। आप देख रहे हो राजस्थान में कि पेपर लीक हो रहे हैं, पेपरों को बेचा जा रहा है, आज का युवा दर दर भटक रहा है, उसके लिए कोई रोजगार नहीं है, बेरोजगार घूम रहे हैं। तो मैं युवाओं से अपील करना चाहता हूं कि आप विकास के नाम पर आप वोट दें, आपको रोजगार प्राप्त हो सके इसके लिए आप वोट दें और बहुजन समाज पार्टी को वोट दें। मैं यही कहना चाहता हूं।
सर, महिलाओं से क्या अपील करना चाहोगे?
महिलाओं से हम ये अपील करना चाहते हैं, महिला मतलब हमारे सब समाज की जो महिला हैं वो एक तरफा बीएसपी को वोट करेंगे।
मैं आ रहा हूँ, मैं ले जुकाम ही जुकाम है कुछ और।
क्यों करेंगी महिला वोट?
चलो चलो
वो बहन जी में विश्वास रखते हैं।
ठीक है।
क्या है कि महिला हैं तो महिला के देखते हुए वो महिला को ही वोट करते हैं।
हाँ दोस्तों, ये थे हमारे साथ बीएसपी के पदाधिकारी। बने रहिए हमारे साथ में। जय हिंद, जय भारत।